KhataBook app की ऐसी क्या खासियत है?
अरे भाई, KhataBook app में बैकअप का सुविधा भी है। अब फोन घूमेगा तो कोई टेंशन नहीं, आपका डाटा आपको फिर मिल जाएगा, समझे? तो ये है हमारे परफेक्ट हिसाब किताब का राज, KhataBook app.
Digital India का डिजिटल खाता।
नमस्ते, मेरा नाम है विपिन और आप देख रहे हैं The Lallantop. जनवरी तक मत पूछो। 27 नवंबर को मुंबई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने भविष्य के सवाल पर Dhoni ने ये बात कही थी। अब जनवरी के महीने में BCCI ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने साल 2019-20 के लिए कॉन्ट्रैक्ट जारी कर दिया है। महेंद्र सिंह Dhoni को इस लिस्ट से बाहर किया गया है। Dhoni पिछले सीजन के कॉन्ट्रैक्ट में कैटेगरी ए में थे, लेकिन Dhoni को कॉन्ट्रैक्ट के सभी चारों ग्रेड से अब बाहर कर दिया गया है। BCCI के कॉन्ट्रैक्ट से बाहर होने से Dhoni के BCCI की Contract फीस नहीं मिलेगी, जबकि कॉन्ट्रैक्ट से बाहर होने से उनकी ब्रांड वैल्यू पर भी असर पड़ेगा, जिससे उनका बड़ा नुकसान हो सकता है। Dhoni ने साल 2019 में आईसीसी विश्व कप में 10 जुलाई को आखिरी मैच खेला था। इसके बाद उन्होंने खुद को वेस्टइंडीज सीरीज से बाहर रखा, लेकिन उसके बाद से ही वो वनडे और T20 दोनों टीमों में फिर कभी नजर नहीं आए। ऐसे में अब 16 जनवरी 2020 को जारी कॉन्ट्रैक्ट से भी Dhoni का नाम हटा दिया गया है। MS Dhoni को लेकर जो जानकारी मिली है कि वो इस कॉन्ट्रैक्ट के किसी भी ग्रेड में मौजूद नहीं है, लेकिन BCCI के कॉन्ट्रैक्ट में 4 ग्रेड जो होते हैं उनमें A+, A, B और C होते हैं। A+ grade में कप्तान Virat Kohli, Rohit Sharma और Jasprit Bumrah जैसे खिलाड़ी शामिल हैं। इस ग्रेड के खिलाड़ियों को सालाना 7 करोड़ रुपए मिलते हैं। इस ग्रेड में अभी सिर्फ 3 ही खिलाड़ी मौजूद हैं। इसके अलावा ए ग्रेड में अश्विन, जडेजा, भुवनेश्वर, पुजारा, रहाणे, KL Rahul, Dhawan, Shami, Ishant, Kuldeep और ऋषभ पंत शामिल हैं। इस ग्रेड में खिलाड़ियों को 5 करोड़ रुपए मिलते हैं। Dhoni का नाम इसी ग्रेड से हटाया गया है। इसके अलावा ग्रेड बी में 5 खिलाड़ी मौजूद हैं, जिसमें रिद्धिमान साहा, उमेश यादव, युजवेंद्र चहल, हार्दिक पांड्या और मयंक अग्रवाल मौजूद हैं। इस ग्रेड में खिलाड़ियों को 3 करोड़ रुपए मिलते हैं। इसके अलावा सी ग्रेड में केदार जाधव, नवदीप सैनी, दीपक चाहर, मनीष पांडे, हनुमा विहारी, शार्दुल ठाकुर, श्रेयस अय्यर और वाशिंगटन सुंदर शामिल हैं। इन खिलाड़ी को 1 करोड़ रुपए सालाना की रकम BCCI की तरफ से मुहैया कराई जाती है। लेकिन MS Dhoni का ग्रेड से बाहर होना क्या ये संकेत देता है कि अब उनका अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत के लिए सफ़र खत्म हो गया है? तो इसका सवाल अभी के लिए है नहीं। ऐसा नहीं है कि ग्रेड से बाहर होने वाला खिलाड़ी भारतीय टीम के लिए नहीं खेल सकता। ऐसा हो सकता है कि MS Dhoni फिर से Team India की नीली जर्सी में नजर आए, जैसा पहले गौतम गंभीर और सुरेश रैना भी कर चुके हैं। उन्हें भी कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट से बाहर कर दिया गया था, लेकिन उसके बाद इन दोनों खिलाड़ियों ने टीम के लिए वापसी की। जबकि ये जो कॉन्ट्रैक्ट है वो अक्टूबर महीने से, जी हाँ, अक्टूबर 2019 से सितंबर 2020 के लिए है, जबकि T20 विश्व कप इसके बाद खेला जाना है। तो ये इस बात की संभावना है कि Dhoni इस कॉन्ट्रैक्ट के दौरान भी और कॉन्ट्रैक्ट के बाद भी Team India के लिए वापसी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और आपने इसे YouTube पर देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप इसे Facebook पर देख रहे थे तो हमारे पेज को लाइक कीजिए।
साथ ही अगर आपने अब तक हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो गूगल प्ले स्टोर में जाइए, The Lallantop type कीजिए और हमारे एंड्रॉयड ऐप को भी डाउनलोड कीजिए। मेरे साथ हैं विभव। शुक्रिया।